RASA International School की तरफ से आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम संस्कृत का पाठ 14, जिसका नाम है संख्या ज्ञानम, वह पढ़ेंगे। यह पृष्ठ संख्या 92 व 93 पर है। तो आइए शुरू करते हैं पाठ 14 संख्या ज्ञानम। चतुर्दशः पाठः। एक से चार तक की संख्या तीनों लिंगों में भिन्न होती हैं, जो कि इस प्रकार हैं। एक से चार तक की जो संख्या होती है संस्कृत में, वो तीनों लिंग में अलग-अलग होती हैं, भिन्न होती हैं, जो इस प्रकार हैं। आप यहाँ पर देख रहे होंगे, ये जो एक से लेकर चार तक की जो संख्याएं हैं वह पुल्लिंग, स्त्रीलिंग तथा नपुंसकलिंग तीनों लिंगों में भिन्न भिन्न हैं। तो आइए इनको पढ़कर समझते हैं। एक को बोलते हैं एक संस्कृत में, और दो को बोलते हैं द्वि, तीन को बोलते हैं त्रि, और चार को बोलते हैं चतुर। और अब हम इसका पुल्लिंग व स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग में रूप देखते हैं। पुल्लिंग यदि कोई भी व्यक्ति, वस्तु पुल्लिंग होता है तो उसके लिए हम एकः संख्या प्रयोग करते हैं। स्त्रीलिंग है तो एका और नपुंसकलिंग है तो एकम। ऐसे ही द्वे को बोलते हैं दो, तो पुल्लिंग होता है, अगर पुल्लिंग शब्द है तो हम द्वो लिखे, लिखेंगे और प्रयोग करेंगे, और स्त्रीलिंग शब्द है तो द्वे, और नपुंसकलिंग शब्द है तो भी द्वे। त्रि होता है तीन और पुल्लिंग में त्रय होता है संख्या, और स्त्रीलिंग में त्रिस्तः और नपुंसकलिंग में त्रीणि। ऐसे ही चतुर होता है, चतुर बोलते हैं चार को, और पुल्लिंग में बोलते हैं चत्वारः, और स्त्रीलिंग में बोलते हैं चत-, चतस्त्रः, और नपुंसकलिंग में बोलते हैं चत्वारि। तो आपने यहाँ पर देखा एक से लेकर चार तक की जो संख्याएं हैं वे उनके लिंग में तीनों लिंग की अलग-अलग होते हैं। यहाँ पर आपने अभी देखा तीनों लिंग में अलग-अलग हैं। अब हम उसके आगे पढ़ते हैं पाँच से तीनों पुल्लिंग, स्त्रीलिंग तथा नपुंसकलिंग में एक समान होती हैं, भिन्न नहीं होती हैं। जैसे पंच, तो पंच पुल्लिंग में भी होता है, स्त्रीलिंग में भी पंच होता है, और नपुंसकलिंग में भी पंच ही संख्या बोलते हैं। पंच होता है पाँच।
षट छठ होता है पुल्लिंग में भी, षट होता है स्त्रीलिंग में भी और छठ होता है नपुंसकलिंग में भी। और सप्त सप्त होता है पुल्लिंग में भी, स्त्रीलिंग में भी और नपुंसकलिंग में भी। अष्ट अष्ट पुल्लिंग में भी, स्त्रीलिंग में भी और नपुंसकलिंग में भी। नव स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, नपुंसकलिंग तीनों लिंग में सेम होता है, एक समान होता है। दश दश और यह भी पुल्लिंग, स्त्रीलिंग तथा नपुंसकलिंग में एक समान होता है। यहाँ पर कुछ शब्द अर्थ दिए हैं, आइए उनको पढ़कर समझते हैं। एक एक जो है, एक होता है पुल्लिंग में एक वचन। पुल्लिंग में बोलते हैं एक, एकः, एक और एकम यदि हम प्रयोग करेंगे तो एक है नपुंसकलिंग। और द्वे अगर प्रयोग करते हैं तो ये दो होते हैं पुल्लिंग और स्त्रीलिंग दो, सॉरी पुल्लिंग सॉरी स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग दोनों में द्वे का प्रयोग होता है। त्रिस्त्रः होता है तीन स्त्री, स्त्रीलिंग का होता है और चत्वारा होता है चार पुल्लिंग और चतस्त्रः होता है चार स्त्रीलिंग का, एका होता है एक स्त्रीलिंग, द्वे होता है दो होता है दो पुल्लिंग और त्रय होता है तीन पुल्लिंग, त्रीणि होता है तीन पुल्लिंग और चत्वारि होता है चार नपुंसकलिंग। तो यहाँ पर एक बार दोहरा लेते हैं गिनती, एक, द्वि, त्रि, चतुर, पंच, षट, सप्त, अष्ट, नव, दस। ये हैं संस्कृत में गिनती हैं। इनके एक से लेके चार तक की जो संख्या होती है, एक से लेके चार तक की जो गिनती होती है, उसमें तीनों लिंगों में सभी के अलग-अलग भेद होते हैं। या हम कह सकते हैं कि तीनों लिंग की जो गिनतियाँ होती हैं तीनों लिंगों की, वह एक समान नहीं होती हैं, वह भिन्न होती हैं। तो आज हमने क्या सीखा? आज हमने पाठ 14 संख्या ज्ञानम, संख्या गिनती सीखी।
तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक कवर करेंगे। तब तक आप इसका अभ्यास कीजिए। धन्यवाद।